नमस्कार friends, welcome to Bluebell online study. Friends, हम हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने जो है वो हिमाचल प्रदेश के इतिहास से शुरू किया है। हिमाचल प्रदेश के ऐतिहासिक स्रोत और प्राचीन इतिहास हम कवर कर चुके हैं। आज हम मध्यकालीन इतिहास के बारे में जानेंगे कि मध्यकालीन इतिहास का क्या महत्व है हिमाचल प्रदेश के इतिहास में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। महमूद गजनवी सुल्तान की उपाधि प्राप्त करने वाला पहला तुर्की शासक था महमूद गजनवी। महमूद गजनवी ने 1001 से लेकर 1027 तक भारत पर जो है वो सतारह बार आक्रमण किए थे। महमूद गजनवी ने 1009 ईस्वी में आनंदपाल को हराने के बाद नगरकोट पे आक्रमण तो किया ही, उसके जो जितने खजाने भी थे उनको भी लूटा। नगरकोट किले पर जो है तुर्कों का कब्जा 1043 ईस्वी तक रहा, जिसके बाद दिल्ली के तोमर राजा महिपाल ने नगरकोट से गजनवी शासन को समाप्त कर दिया था। इसके अलावा मैं कुछ और पॉइंट्स भी आपको बताना चाहूँगी। भारत पर आक्रमण करते समय महमूद गजनवी जिहाद का नारा लगाता था और अपना नाम बुत शिकन रखा था। किसने? महमूद गजनवी ने। तो आपको याद रखना है कि बुत शिकन नाम से जो है वो महमूद गजनवी को जाना जाता है। और 1025 में सोमनाथ मंदिर पर भी आक्रमण किया और महमूद गजनवी का जो अंतिम आक्रमण था वो 1027 में सिंध के जाटों पर हुआ था और महमूद गजनवी की जो मृत्यु है वो 1030 ईस्वी में हुई थी। तो ये पॉइंट्स आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट, गुलाम वंश और खिलजी वंश ने पहाड़ी राज्यों पे कुछ खास ध्यान नहीं दिया था। और इसके अलावा मैं आपको मोहम्मद गौरी का कुछ और भी पॉइंट्स बताती हूँ। मोहम्मद गौरी का जो पूरा नाम था मैं यहाँ लिखती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। मोहम्मद गौरी का पूरा नाम फ्रेंड ये आपने ध्यान रखना है, पेपर में ऐसे क्वेश्चन भी आजकल पूछे जा रहे हैं, इसीलिए मैंने मैं यहाँ पे ना लिख रही हूँ। शिहाबुद्दीन उर्फ मुइज मुइजुद्दीन मोहम्मद गौरी था। मोहम्मद गौरी जो है वो 1100 यहाँ पे 1173 में जो है वो सिंहासन पर बैठा था और भारत पर जो है वो 1175 ईस्वी में मुल्तान पर आक्रमण किया था। और इसके अलावा तुर्की राज्य की स्थापना भी जो है वो मोहम्मद गौरी ने की थी।
तराइन का जो पहला युद्ध है ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपने याद रखना है, मोहम्मद गौरी का सेनापति बख्तियार खिलजी ने नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट कर दिया था। और 13 मार्च 2006 में यहाँ पे लिखती हूँ 13, ये डेट भी आपने याद रखना है, मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो गई थी। मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ, मोहम्मद गौरी का जो पूरा नाम था शिहाबुद्दीन, ये मैंने लिखा है शिहाबुद्दीन उर्फ मुइज़ुद्दीन मोहम्मद गौरी था। और 1173 में जो है मोहम्मद गौरी सिंहासन पे बैठा और भारत पर पहला आक्रमण 1175 ईस्वी में मुल्तान पर मोहम्मद गौरी ने किया था। और भारत में तुर्की राज्य की स्थापना भी जो है वो मोहम्मद गौरी ने की थी। और तराइन का जो पहला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। और लास्ट में 13 मार्च 2006 में मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट, तुगलक वंश। मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में नगरकोट के राजा पृथ्वीचंद को पराजित करने के लिए सेना भेजी थी, जिसका नेतृत्व उन्होंने खुद किया था। फिरोज शाह तुगलक ने जो है वो कांगड़ा के राजा रूपचंद को सबक सिखाने के लिए तेरह सौ इकसठ में नगरकोट पर आक्रमण भी किया और घेरा भी डाला। तो आपने याद रखना है, फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ इकसठ में नगरकोट किले में आक्रमण किया था। और इस कांगड़ा अभियान का, कांगड़ा अभियान और नगरकोट पर घेरे का जो जिक्र है वो तारीख ए फिरोज फरिश्ता और तारीख ए फिरोज शाही में मिलता है। फिरोज शाह तुगलक और रूपचंद ने जो है वो दोनों के बीच में संधि हो गया था और रूपचंद ने फिरोज शाह तुगलक की अधीनता स्वीकार कर ली थी। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने जो है वो तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में समझौते के बाद वो ज्वालामुखी गया और वहाँ से उन्होंने तेरह सौ संस्कृत पुस्तकों को फारसी में अनुवाद करने के लिए वो अपने साथ उन किताबों को ले गया। इन पुस्तकों का जो अनुवाद फारसी के प्रसिद्ध लेखक अज्जुद्दीन खालिद खानी ने किया था और उस पुस्तक का नाम रखा गया था दलाई ए फिरोज शाही। मुगल शासन। तो हम पढ़ेंगे अब बाबर के बारे में। कांगड़ा के निकट मल्लोट में बाबर ने 1525 ईस्वी में अपनी चौकी स्थापित की थी। कहाँ पे की थी? मल्लोट, जो कांगड़ा के निकट है। बाबर ने 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर भारत में मुगल शासन की स्थापना की थी। नेक्स्ट है अकबर। अकबर क्या करता था?
पहाड़ी राजाओं को जो है वो अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए उनके बच्चों और रिश्तेदारों को अपने दरबार में बंधक के तौर पर रखता था। वैसे ही अकबर ने जो है वो कांगड़ा के राजा जयचंद को भी बंधक बनाया था और जयचंद का जो पुत्र था विधिचंद, उसने जो है वो अकबर के विरुद्ध नूरपुर के राजा तख्त मल के साथ मिलकर उसका विद्रोह किया था। तो उसके बाद अकबर ने क्या किया, बीरबल को हुसैन कुली खान के साथ मिलकर इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजा था। जहांगीर जहांगीर 1605 में गद्दी पर बैठा था। जहांगीर ने धमेरी के राजा सूरजमल और शेख फरीद खान को 1615 ईस्वी में कांगड़ा पर कब्जा करने के लिए भेजा था, परंतु उन दोनों के बीच में विवाद हो गया और इस बीच में जो है खान की जो है मृत्यु हो गई थी। तो जहांगीर ने जो है वो कांगड़ा किले पर कब्जा करने की योजना को जो है वो स्थगित कर दिया था। तो उसके बाद उन्होंने दोबारा सोलह सौ सतारह ईस्वी में, पहला तो 1615 था, दूसरा था 1617, 1617 में फिर से नूरपुर के राजा सूरजमल, सूरजमल कहाँ का राजा था? नूरपुर का। नूरपुर के राजा सूरजमल और शाह कुली खान मोहम्मद टर्की के साथ कांगड़ा विजय के लिए जो है सेना भेजी। राजा सूरजमल और शाह कुली खान के बीच में भी झगड़ा हो गया। जहांगीर ने जो है वो शाह कुली खान को वापस बुला दिया। तो अब सूरजमल ने क्या किया, राजा सूरजमल ने मुगलों के जो है विरुद्ध विद्रोह कर दिया। पहले तो वो मुगलों के साथ था, पर उसके बाद अब उसने मुगलों का विरोध कर दिया। तो जहांगीर ने क्या किया, जहांगीर ने सूरजमल के विद्रोह को दबाने के लिए राजा राय विक्रमजीत और अब्दुल अजीज को भेजा। तो राजा सूरजमल ने मनकोट और तारागढ़ में शरण ली थी, जो कि उस समय जो है चंबा रियासत के अधीन था। और उस समय जो है वो चंबा का राजा प्रताप वर्मन, तो प्रताप वर्मन ने जो है वो सूरजमल को आत्मसमर्पण करने का जो है वो सुझाव दिया था, परंतु 1619 में जो है वो सूरजमल की मृत्यु हो गई थी। और उसकी मृत्यु के बाद उसकी जो संपूर्ण जो पूरी जो भी संपत्ति थी वो मुगल बादशाह के अधिकार में ले लिया था। शाहजहां शाहजहां के शासन काल में नवाब असदुल्ला खान और कोच कुली खान कांगड़ा किले के मुगल किलेदार बने। कोच कुली खान सतारह वर्षों तक मुगल किलेदार रहा और उसे जो है वो बाण गंगा नदी के पास दफनाया गया। इनका नाम भी आपने याद रखना है, नवाब असदुल्ला खान और कोच कुली खान कांगड़ा किले के जो है वो मुगल किलेदार थे। इसके अलावा आपने जो है वो पहला किलेदार और आखिरी, इनके आपने नाम याद रखने हैं। 1620 ईस्वी में नवाब अली खान कांगड़ा किले का पहला मुगल किलेदार था। मुगल, पहला मुगल किलेदार था और नवाब सैफ अली खान कांगड़ा किले का अंतिम मुगल किलेदार था। तो फ्रेंड्स, आपने ना इन ये ध्यान रखना है, नवाब अली खान जो है वो पहला मुगल किलेदार था, नवाब सैफ अली खान जो है वो कांगड़ा का अंतिम किलेदार था। ठीक है, और हम हम देखते हैं नेक्स्ट औरंगजेब। औरंगजेब के जो शासन काल में जो है मुगल किलेदार सैयद हुसैन खान, हसन अब्दुल्ला खान या नवाब सैयद खलीउल्लाह खान ये थे। तो ये क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि औरंगजेब के शासनकाल में कांगड़ा किले के मुगल किलेदार का नाम बताइए। ऑप्शन दे देंगे आपको, तो आपको पता होना चाहिए औरंगजेब का समकालीन जो है वो सिरमौर का राजा सुभंग प्रकाश था। ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा औरंगजेब ने जो है वो चंबा के राजा चतर सिंह को जो है ये आदेश दिया था कि वो चंबा के सारे मंदिरों को नष्ट कर दे, पर चतर सिंह ने ऐसा नहीं किया। उसने जो है गुलेर, बसौली और जम्मू के राजाओं के साथ मिलकर पंजाब के मुगल सरदार मिर्ज़ा रियाज बेग को पराजित किया और जो अपने क्षेत्रों को उन्होंने वापस भी प्राप्त कर लिया था। तो ये भी याद रखना है कि औरंगज़ेब ने चंबा के किस राजा को चंबा के सारे मंदिरों को नष्ट करने का आदेश दिया था? चतर सिंह। मुगलों का पतन। औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगलों का पतन शुरू हो गया था। अहमद शाह दुर्रानी ने 1748 से सतारह ईस्वी के बीच 10 बार पंजाब पर आक्रमण किया था और उस टाइम पे जो है वो पंजाब मुगलों के अधीन था। तो राजा घमंड चंद ने जो है इस मौके का फ़ायदा उठाकर कांगड़ा और दोआब के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था। अहमद शाह दुर्रानी ने 1759 ईस्वी में घमंड चंद को जलंधर का दोआब का नाजिम बना दिया था। तो ये पॉइंट्स आपने याद रखना है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। मुगल वंश के जो संस्थापक थे बाबर, पद पदशाही की स्थापना की थी। तो बाबर ने पद पदशाही की स्थापना की थी और इसके अलावा मुगल वंश के संस्थापक भी बाबर थे और इसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। नेक्स्ट है, अकबर ने पहाड़ी राजाओं की स्वामी भक्ति, मैंने अभी पीछे आपको क्लियर किया था कि अकबर क्या करता था, पहाड़ी राजाओं को अपनी अधीनता स्वीकार कराने के लिए उनके बच्चों, रिश्तेदारों को जो है वो अपने दरबार में बंधक बनाकर रखता था। तो ये प्रथा जो है वो अकबर ने चलाई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, चंबा का राजा प्रताप सिंह वर्मन तथा सिरमौर का राजा धर्म प्रकाश अकबर के समकालीन थे। और नेक्स्ट है, जहांगीर ने अपनी बीवी नूरजहां के नाम पर धमेरी का नाम नूरपुर रखा था। नेक्स्ट पॉइंट है, सिरमौर का राजा बुद्धि प्रकाश जहांगीर का समकालीन तथा मन धाता प्रकाश शाहजहां का समकालीन था। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हुए होंगे और ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी helpful रहेगी आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.